पेट के लिए सर्वश्रेष्ठ आसनों में से एक आसन उत्तानपाद आसन, जो शारीरिक और मानसिक स्थिरता और लाभ भी प्रदान करता है। पाद का अर्थ पैर, तान का अर्थ खींचना, उत्तान का अर्थ ऊपर की ओर उठाकर खींचना। तो इस अभ्यास में पैरों को ऊपर की ओर उठाकर बाहर की ओर खींचकर स्थिर रखा जाता है, उत्तानपाद आसन। इसके अभ्यास के लिए अपने आसन पर, अपने स्थान पर पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों पैर मिलाएंगे, कोहनियां सीधी, हाथ जमीन पे, शरीर के पास। दो से तीन लंबे गहरे सांस भरेंगे, पैरों के पंजों को बाहर की ओर खींचेंगे इस प्रकार से। अब इस आसन में ऊपर जाते समय सांस को भर भी सकते हैं और सांस को रोका भी जा सकता है, परंतु जितनी देर आसन में रुके रहेंगे उतनी देर सांसों की गति सामान्य रूप से चलेगी और जब पैरों को नीचे रखेंगे, सांस छोड़ते हुए पैर ज़मीन पे रखेंगे। तो हाथ को ज़मीन पे दबाएंगे, धीरे धीरे सांस भरते हुए दोनों पैरों को घुटने सीधे रखते हुए एक साथ लगभग तीस से पैंतालीस डिग्री के बीच में उठाएंगे और रोक के रखेंगे। घुटने बिल्कुल सीधे, पैर बाहर की ओर खिंचे हुए, पैरों को थोड़ा सा नीचे भी किया जा सकता है। इस प्रकार से शरीर को रोक के रखेंगे और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए पैर जमीन पे। दो से तीन बार तक इसका अभ्यास किया जा सकता है। सामान्य रूप से पच्चीस से पैंतालीस सेकंड तक इस आसन में शरीर को स्थिर रखा जा सकता है। इस समय सीमा को अपने सामर्थ्य के अनुसार बढ़ा और घटा भी सकते हैं। इसका अभ्यास अलग अलग मापदंडों पर किया जाता है, जिस प्रकार से पैर बीस डिग्री, पच्चीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री तक उठाए जाते हैं अलग अलग स्तरों पर अपने सामर्थ्य के अनुसार। जितनी देर सहज रूप से रुक पाएं उतनी ही देर रुकें, जोर जबरदस्ती करके शरीर को स्थिर ना रखें। ऐसा करने से नाभि में बहुत हानि पहुंच सकती है और यदि नाभि में हानि पहुंची तो पूरे शरीर के क्षतिग्रस्त होने की संभावना लगभग लगभग होती ही है।
पीठ दर्द होने की स्थिति में इस आसन का अभ्यास एक एक पैर से करें। जैसे अभी दोनों पैर एक साथ ऊपर उठाए गए, पीठ दर्द होने पर एक पैर को ऊपर उठाएं, नीचे लेके आएं, फिर दूसरे पैर से अभ्यास करें एक एक करके। अब यदि लाभ की चर्चा करें तो विशेष रूप से इस आसन का अभ्यास नाभि प्रदेश के लिए लाभकारी अभ्यास है। यदि नाभि अपने स्थान पर और स्वस्थ रहेगी तो शरीर की सभी नस नाड़ियां अपना कार्य सहज स्वाभाविक रूप से कर पाती हैं। तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम के लिए, जठर अग्नि के लिए, पेट के लिए और पेट के आंतरिक अंगों के लिए यह अभ्यास सर्वश्रेष्ठ आसन है, जिससे रक्त संचालन की प्रक्रिया से लेकर भोजन के पाचन में सुधार होने तक सभी चीज़ें शामिल हो जाती हैं और सभी चीज़ों में सुधार आता है। इसके अभ्यास से जंघाओं, कमर, पेट और पैरों की मांसपेशियां बलवान और मजबूत बनती हैं। इससे शारीरिक और मानसिक स्थिरता भी प्रदान होती है। सावधानियों के रूप में कुछ बातों का ध्यान रखें। पीठ दर्द होने पर एक एक पैर को ही ऊपर उठाएं। कमर दर्द, पेट दर्द, पीठ से संबंधित कोई गंभीर रोग, हृदय रोग होने पर इसका अभ्यास ना करें।
इसी प्रकार की और वीडियो नियमित रूप से देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे लोगों पर दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना स्नेह दें। धन्यवाद।